उत्तर भारत में पंजाब और दिल्ली की सत्ता पर काबिज आम आदमी पार्टी की स्थिति मजबूत। अब 12 राज्यों में BJP, कांग्रेस तीन में सिमटी पीटीआई। नई दिल्ली अपने दम पर तीन राज्यों कर्नाटक, निकटतम प्रतिद्वंद्वी सत्तारूढ़ भारत राष्ट्र हिमाचल प्रदेश और तेलंगाना में सत्ता समिति बीआरएस को हराकर जीत की चार राज्यों के विधानसभा चुनावों में से में होगी। तेलंगाना में कांग्रेस अपनी राह पर चली है। कांग्रेस बिहार-झारखंड तीन में स्पष्ट जीत की ओर बढ़ रही BJP अब अपने दम पर 12 राज्यों में सत्ता में होगी, जबकि दूसरी सबसे बड़ी कांग्रेस राजस्थान और छत्तीसगढ़ में हारने के बाद तीन राज्यों में सिमट जाएगी। दिल्ली और पंजाब में अपनी सरकार के साथ आम आदमी पार्टी आप राष्ट्रीय दलों में तीसरे स्थान पर है। केंद्र में सत्तारूढ़ BJP उत्तराखंड, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, गुजरात, गोवा, असम, त्रिपुरण, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश में सत्ता में है। मध्य प्रदेश में पाई ने सत्ता की बरकरार रखी और राजस्थान छत्तीसगढ़ उम्मीद को कांग्रेस से छीन लिया। इसके अलावा छह राष्ट्रीय दल है BJP, O, BSP, CPM, NPP और आप है। विधानसभा चुनाव का अगला दौर 2024 में होगा जब सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, ओडिशा और आंध्र प्रदेश में चुनाव होंगे। जम्मू कश्मीर में विधानसभा में कई भी मौजूदा लवित सांसदों है। चूंकि ने विधानसभा इस दौर उन सीट के खाली होने की है, चरिकी आम चुनाव अगले साल होने हैं, इसलिए विधायक चुनाव लड़ा है। इसलिए लोकसभा के रूप में चुने जाने पर सांसदों के सीट खाली करने पर भी कोई उपचुनाव नहीं होगा। में सत्तारूढ़ गठबंधन का भी हिस्सा है और तमिलनाडु में शासन करने वाली डीएमके की सहयोगी है। हालांकि वह राज्य सरकार का हिस्सा नहीं है। आपकी स्थिति अब मजबूत। चुनाव नतीजों ने एक प्रमुख विपक्षी दल के रूप में आपकी स्थिति को मजबूत किया। वह दो राज्यों में सरकार के साथ दूसरी सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी बन गई है, क्योंकि कांग्रेस की हिस्सेदारी में गिरावट आई है। आप नेता जैस्मीन शाह ने एक्स पर एक पोस्ट में कहा, परिणामों के बाद आम आदमी पार्टी दो राज्य सरकारों पंजाब और दिल्ली के साथ उत्तर भारत में सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी के रूप में उभरी है। BJP चार राज्यों महाराष्ट्र, मेघालय, नागालैंड और सिक्किम में सत्तारूढ़ गठबंधन का भी हिस्सा है। कांग्रेस अब पंजाब और दिल्ली की सत्ता में है। उत्तर में ये सबसे बड़ा विपक्षी दल है।